फिर हिना बयात मुझे मिली तो मैंने से पूछा कि मुझे मैंने भी तक जो खाई के सीक्वेंस चल रहे हैं उसमें इसलिए इसके इतना इंपक्त है उसमा के मरने के बाद आया मिया के मरने के बाद आपका पागलपन समझ नहीं आया वो क्या हुआ तो उनसे भी मैंने पूछा उनने बहुत अच्छा शूट हुआ था बड़ा एक्स्टेंसिव हर एंगल से घंटो शूट हुआ लेकिं वो इंपक्त भी खतम किया और कुछ कम ही बेशी होगे इस सीक्वेंस में वरना वह बहुत अच्छा शूट हुआ था और आप इसको फिर यूट्यूब पर डाल दें क्योंकि हिना बयात ने इतनी मेहनत की उसीन पर, we want to see that के वह कैसे पागल हुई